MP अजब है? गजब है? यह तो आप जानते हैं. लेकिन जरा सोचिए कि CM की हलप लाइन पर ऐसी अजब गजब शिकायत पहुँचे जिसकी चर्चा पूरे प्रदेश में होने लगे और शिकायत करने वाले की शिकायत क्या है? इसे सुनकर आप भी सोच पर पढ़ जाए कि शिक कॉंग्रेस के नेता ने शिकायत दर्ज कराई है, आप सोचिए. CM से और काई की शिकायत दर्ज कराई है कि बोले, टिकेट नहीं मिल रहा है हमको. 72 से पार्टी की सेवा कर रहे हैं. कौन है ये नेता? मैं आपको बता दूँ. शियोंपुर जिले के विजयब पूर बधान सब्सक्राइब का नाम है ब्रिज मोहन गर्ग. इन्होंने CM हेलप लाइन में शिकायत की है. इस स्क्रीन शॉट आपको नजर आई रहा होगा. जो हेलप लाइन की शिकायत का स्क्रीन कोट है, जहां पर शिकायत दर्ज की जाती है. और तो और सोशल मीडिया पर भी लिखा है और यह भी कह दिया अपनी मन की बात को पीड़ा बताते हुए कि मुझे CM हेलप लाइन में शिकायत क्यों करना पड़ी. अब ब्रिज मोहन गर्ग जो है, जब उनसे पूछा गया, आप कॉंग्रेस की निता है, सीम से शिकायत हेलप लाइन पर क्यों कर रहे हैं, क्या बता र सुना आपने प्रज मोहन गर्ग बता रहे हैं, कि CM हेलप लाइन जो है, यह वो माध्या में जहाँ पर कुछ भी शिकायत करो, तो यहाँ पर निराकरण हो जाता है, अब लेकिन सोचने वाली बात यह है ना कि कॉंग्रेस के नेता है, टिकेट उनके आलाकमान को देना है, कमलनात को शिकायत कर देते, दिगविजय सिंग को बता देते या किसी बड़े नेता को, लेकिन उन्होंने उमीद CM शिवरास सिंग से कर ली है, CM शिवरास सिंग से शि सावत, वो चुनाओ जीतते आए हैं, अब इतने कत्तावर नेता हैं, कॉंग्रेस के, के जो ब्रजमोहन गर्गे इनको लग रहा है, के इनको 2023 मों टिकेट मिली नहीं सकता है, अब यही बज़े है, कि इनको लगा, कि शिकायत कहां दर्ज कराई जाए, तो जिसकी बात पहु और यह चिठी जब सामने आई, तो इसकी चड़चा अब हरतरा हो रही है, कि कॉंग्रेस नेता ने सीम हेल्प लाइन पर क्या मांगा, श्योंपूर से आप तक एक ख़बर पहुंचाई हमाई समाता, खेमराज दुबेने, आप देखते रहें, पीता क्या रहें हरा?